बम्बई आते ही मैंने कह लीजिए कि बहुत बड़ा रोल किया था बिट्टू बॉस में। मुझे आते ही वो आठ से नौ महीनों में फ़िल्म मिल गई थी, लेकिन वो फ़िल्म चली नहीं, वर्क नहीं हुआ उस फ़िल्म का। जब कोई फ़िल्म तक पहुंच ही नहीं पाएगा, वो देख ही नहीं पाएगा, तो फिर कौन जानेगा और फिर आपको कहाँ से फिर नया काम कहाँ से जनरेट होगा।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
2016 से लेके 2020 तक कि मेरी रसोई पंजाबी फ़िल्मों से चली है, कि मेरे पास कोई ऐसा काम नहीं था यहाँ पर हिंदी में।
जी। हम्म। नहीं था। हम्म हम्म।
आप साल भर में एक कोई फ़िल्म कर लें या एक कुछ कर लें तो उससे कहाँ पूरे साल का घर खर्च चलेगा।
हम्म। खर्चा चलता है। स्ट्रगल की बात करते हैं Because बहुत मतलब आप 12 साल से industry में हो, अब जाकर आपको अपना ड्यू मिल रहा है।
जी। जी। जी।
स्ट्रगल किस तरीके से रहा? आपने कहा कि पंजाबी फिल्मों ने आपका घर चलाया, लेकिन आप मुंबई पहुंचे, आपने एक्टिंग का कोर्स वगैरह भी किया, सब चीज़ें सारी चीज़ें सीख कर वहां पर पहुंचे।
जी। जी। जी।
लगातार आपको कुछ ही स्टीरियोटिपिकल रोल मिलते रहे, कभी गार्ड का, कभी टैक्सी ड्राइवर का, तो हौसला नहीं टूटा?
जी।
मतलब किस तरीके से आप अपने स्ट्रगल को किस तरीके से देखते हो? What kept you growing?
और मतलब मैं वही बोल रहा हूँ कि बम्बई आते ही मैंने कह लीजिए कि बहुत बड़ा रोल किया था बिट्टू बॉस में। मुझे आते ही वो आठ से नौ महीनों में फ़िल्म मिल गई थी। पुलकित सम्राट उसमें लॉन्च हुए थे।
हम्म
मेरी वो पहली अगर कमर्शियल फ़िल्म देखी जाए तो पूरा इंटरवल के बाद मतलब दोनों साथ रहते हैं, उस तरीके का बड़ा रोल था, लेकिन वो फ़िल्म चली नहीं, वर्क नहीं हुआ उस फ़िल्म का।
हम्म हम्म
तो तभी भी लोग बोलते थे कि यार तू तो बम्बई आया और तेरी तो ज़िंदगी बदल गई भाई साहब, इतने बड़े प्रोडक्शन हाउस की इतनी बड़ी फ़िल्म और इतना बड़ा रोल। और वाकई मैं भी गदगद था कि यार लग रहा है कि बचपन में जितनी मैंने स्ट्रगल झेली है और दुनिया झेली है, शायद बम्बई ने हाथों हाथ ले लिया।
ले लिया। हम्म हम्म और पैसा भी ठीक था।
अब तो दिन बहुरेंगे, अब तो खुशियां आएंगी, हाँ पैसा भी मिल गया। तो मुझे लगा कि अब तो जिंदगी बदल गई भाई, मतलब अब ये तेरह अप्रैल को रिलीज होने वाली है और उसके बाद कुछ तो अब बेहतर हो जाएगा जिंदगी में, कुछ तो खुशियां होंगी, माँ बाप को खुश कर पाऊंगा जो उन लोगों ने जिंदगी भर वो गरीबी झेली है और आज भी पिताजी नौकरी कर रहे हैं, तो कुछ बदलेगा।
हम्म जी। हम्म
लेकिन कुछ नहीं बदला। बदला ये कि शुरुआत बड़े से हुई और उसके बाद फिर छोटा छोटा छोटा, क्योंकि जब कोई फ़िल्म तक पहुंच ही नहीं पाएगा, वो देख ही नहीं पाएगा, तो फिर कौन जानेगा और फिर आपको कहाँ से फिर नया काम कहाँ से जनरेट होगा।
हम्म बिल्कुल। हम्म
हाँ ये भी रहा कि उस फ़िल्म की बदौलत मैं ये ज़रूर कहूँगा कि उस फ़िल्म की बदौलत ही थी कि बम्बई में मैं इतने साल सर्वाइव किया, क्योंकि जिन जिन लोगों ने वो फ़िल्म देखी थी और मेरे उस किरदार के बहुत सारे पत्रकार, क्रिटिक्स जितने लोग थे, कोमल नाहटा जी उस टाइम, राजीव मसंद, ये लोग जितने लोग थे, इन सब लोगों ने बहुत बहुत तारीफ करी थी कि यार उसमें टैक्सी ड्राइवर को आप लोग जाकर देखिए।
हम्म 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 तारीफ करी थी। हम्म हम्म
तो ये रहा कि ये कह ले कि मीडिया ही अगर एक तरीके से उसमें थोड़ा सा कि वो मुझे काम मिलता रहा, वो भूखे मरने वाली जो मैंने बात कही कि वो नौबत नहीं आई।
हम्म। हाँ।
कम से कम जिन लोगों ने देखी थी वो इज्जत देते थे, मुझे ऑडिशन पे बुला रहे हैं, चाहे वो एक सीन हो, दो सीन हो, तीन सीन हो, मतलब वो मैं करता रहा।
और आपकी शोरील अपने आप में ये ये वाली शोरील बन गई एक तरीके से, बॉडी ऑफ वर्क बन गया कि भाई इसको देख लिया, और जिन लोगों ने भी देखा तो सब लोगों ने इसकी सराहना तो करी कम से कम इस रोल की।
जी। जी, मतलब ये रहा भाई कि मैंने जिंदगी में बेशक उसके बाद डिमोशन ही हुआ बिट्टू बॉस के बाद मेरा, अगर कहा जाए तो डिमोशन ही हुआ।
हम्म।
मैं उम्मीद कर रहा था कि शायद अब कुछ जब लोग देख रहे हैं कि हाँ यार आप थोड़ा अच्छा कर रहे हो अभिनय, तो आपको और चांसेस मिले, मौके मिले।
हम्म। हम्म।
लेकिन आपने जो शुरू में बात की उसका कंक्लूजन ये है कि डिप्रेशन और फ्रस्ट्रेशन नहीं आई मुझे, क्योंकि उस दौरान मैंने बहुत कुछ देखा, पढ़ा, और एक तैयारी अपनी भी चल रही थी कि यार मैं कहाँ फिट हूँ।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
मैं मतलब ऐसा नहीं है ना कि मैं अच्छा एक्टर हूं तो मैं हर जगह फिट हो सकता हूं, हर फिल्म में हो सकता हूं, हर सीरीज में हो सकता हूं, ऐसा तो नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
तो ये भी देख रहा था और मैं सोच रहा था कि यार अभी भी ना, मतलब मैंने वो काम किया और उसको मैं एक साल, आज मैं बिट्टू बॉस का अपना वो सीन लगा के देखता हूं तो मुझे लगता है कि यार शायद आज मैं वो रोल कर रहा होता तो शायद और मैं उसको बेहतरीन तरीके से कर पाता।
हम्म। हम्म। वो था। हम्म।
वो तब के लिए बहुत अच्छा था, लेकिन बतौर एक्टर या बतौर इंसान जो भी, कि अपने काम का रियलाइजेशन होना बहुत जरूरी है कि आप अच्छे ट्रैक पर जा रहे हो कि फिर बुरे ट्रैक पे जा रहे हो।
हम्म। हम्म।
तो इन 10-12 सालों में मैंने कोशिश यही की भाई कि जिंदगी में सरल होना बहुत जरूरी है, कि ना वो सरलता होनी चाहिए कि जैसे मैं और आप बैठ के बात कर रहे हैं तो ये बातचीत लगे, वो वैसे ही लगे, वो जेन्युइन हो, वो दिल से निकले, अगर दिल से निकलेगी तो दिल तक पहुंचेगी।
हम्म। देखिए हम्म। हम्म।
तो, तो ये 10 सालों में हाँ कभी-कभी आया कि यार हो नहीं पा रहा है कुछ, कुछ मतलब मुझे कुछ और चाहिए, मैं कुछ और करना चाहता हूँ, क्रिएट करना चाहता हूँ, तो वो नहीं हो पाया। लेकिन मेरे को ये था कि हाँ होगा, कभी तो होगा, कोई तो वो बोलते हैं ना कि घूरे के भी दिन बदलते हैं सालों में, तो वो भी जगह कभी साफ हो जाती है और वहाँ फूल पौधे उगाते हैं, तो वक्त लगता है।
बदलते हैं।
तो मुझे लगता है कि होता जरूर है।